आज के वीडियो में वाटर टैंक के साथ Float switch का कनेक्शन करेंगे। इसकी वायरिंग किस तरह से होती है, इसका कनेक्शन किस तरह से लगाते हैं तो पूरा बताऊंगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो वीडियो में आगे बढ़ती है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे Float switch है, इसका मेजरमेंट आपको किस तरह से लेना है आपको बताता हूँ। इस तरह से आपको यहाँ पे मेजरमेंट लेना है। वाटर फ्लो का जो पाइप है उससे नीचे आपको थोड़ा मेजरमेंट लेना है। इस तरह से आपको यहाँ पे सेट करना है। सेट करने के बाद वहाँ पे आपको इंसुलेशन टेप लगा के मार्किंग कर देना है, ताकि आपको मालूम रहे कि हमने यहाँ पे इसका मार्किंग किया था। तो यहाँ पे हमारा मार्किंग हो चुका है। इसके बाद हम Float switch को डालेंगे टैंक के अंदर। तो इस तरह से हम इसको छोड़ेंगे अंदर, और अंदर छोड़ने के बाद हमें क्या करना है, जो हमारा Float switch का वायर है उसे हमें बाहर निकाल के लेना है। तो यहाँ पे जो वाटर फ्लो का पाइप है उसमें से हम वायर को बाहर निकाल लेंगे। तो आपके टैंक को वाटर फ्लो का पाइप रहेगा तो देखो, नहीं तो कहाँ से थोड़ा होल करके आप वायर को बाहर निकाल लो। इसके बाद हमें क्या करना है, जो हमारा Float switch है तो आपको इस तरह से इसको सेट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने किस तरह से सेट किया है यहाँ पे आप देख सकते हो। और जो आपका पानी नीचे जाने का जो पाइप होता है, तो यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ये पाइप है, ये पाइप के थोड़ा सा आपको Float switch को ऊपर लगाना है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे Float switch को सेट कर लेना है। सेट करने के बाद हम करेंगे वायरिंग। तो यहाँ पे हमारा तीन वायर निकल आता है Float switch से। तो यहाँ पे हमें ब्लू वायर की ज़रूरत नहीं, तो उसको हमने यहाँ पे टेप लगा के छोड़ दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे दो वायर की ज़रूरत है, तो यहाँ पे हमने तो यहाँ पे हमने दो वायर लिया है। उसके बाद यहाँ हमारा रेड वायर है, तो यहाँ भी रेड वायर है, तो इन दोनों को यहाँ पे हम कनेक्शन कर देंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की है, उसमें मैंने बताया है कि Float switch का एन ओ और एन सी किस तरह से चेक करते हैं, तो आप वो वीडियो जाके देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम कनेक्शन कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे हमने रेड वायर के साथ रेड वायर को जोड़ दिया है। तो यहाँ पे हमने वायर को इंसुलेशन टेप लगा दिया है। उसके बाद बचा हमारा ब्लैक वायर और जो हमारा Float switch से आया हुआ ब्लैक वायर, तो इन दोनों वायर को यहाँ पे जोड़ देते हैं। और जोड़ने के बाद उसको भी हम यहाँ पे लगा देंगे इंसुलेशन टेप फटाफट। तो यहाँ पे एक बात शेयर करना चाहूँगा, कुछ लोगों को मालूम नहीं रहेगा कि Float switch का कनेक्शन हम क्यों करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पे बताना चाहूँगा। हमारी जो पानी की टंकी होती है वो ऑटोमेटिक पंप चालू हो जाता है और भरने के बाद बंद हो जाता है और खाली होने के बाद ऑटोमेटिकली चालू हो जाता है, तो इसलिए हम ये कनेक्शन करते हैं। जिन लोगों को मालूम नहीं है उनके लिए मैंने यहाँ पे बता दिया है, जिन लोगों को मालूम है तो अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये वायर को हम यहाँ पे टेम्प्रेरी इस तरह से हमने यहाँ पे छोड़ा है, बाद में हम इसको परमानेंट कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से वायर गया है और उसके बाद इस वायर को हम छोड़ेंगे नीचे, और नीचे छोड़ने के बाद इसका कनेक्शन हम करने वाले स्टार्टर में। तो यहाँ से इस वायर को नीचे छोड़ देते हैं। देखिए हमने यहाँ से ऊपर से इसको छोड़ा है, हम इसको बाद में परमानेंट करवा देंगे। इसके बाद इस विंडो में से इसको अंदर ले लेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टर है और यहाँ पे ये मोटर का वायर है। तो यहाँ से मोटर का वायर आके हमारा जो स्टार्टर है तो यहाँ पे इसको हमने लगाया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको बताता हूँ, देखिए यहाँ पे आर, ए वाई और ए बी, तो यहाँ पे तीनों को भी मोटर का वायर हमने यहाँ पे जोड़ा है, यहाँ से आया हुआ। उसके बाद यहाँ पे फेज़ न्यूट्रल जो हम इसको सप्लाई देते हैं सिंगल फेज़ का, तो यहाँ पे इसको हमने लगाया है। उसके बाद यहाँ पे हम लगाएंगे इसका टॉप।
तो यहाँ पे ये जो वायर है ये आया है हमारे Float switch से, तो इसका कनेक्शन हम करेंगे यहाँ पे स्टार्टर में। तो यहाँ पे जो स्टार्टर है ये फुल्ली ऑटोमेटिक है, इसके बहुत फ़ायदे हैं। आपको चाहिए तो मुझे बता देना, इसका लिंक मैं लोकल मार्केट का जो जहाँ से मैंने परचेस किया उसका एड्रेस भी दे दूँगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से हम वायर को अंदर लेते हैं और अंदर लेने के बाद सबसे पहले हम लगाएंगे रेड वायर को। तो इस वायर का कनेक्शन हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो इस वायर को आपको यहाँ पे लगा देना है और लगाने के बाद इसका जो स्क्रू है उसे हम अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको लगा दिया। उसके बाद जो बचा ब्लैक वायर उसे हम लगाने वाले हैं यहाँ पे सबसे आखिर वाले टर्मिनल में। तो यहाँ पे लगा देते हैं। तो इस स्क्रू को यहाँ पे खोल लेते हैं पहले, और खोलने के बाद ये जो लिंक है इसको निकाल देते हैं। निकालने के बाद वायर का एक सिरा इस ब्लैक वायर के साथ जोड़ेंगे हम, दोनों को एक कर देंगे। इस तरह से आपको यहाँ पे कर लेना है और करने के बाद उसे हम यहाँ पे लगाएंगे सबसे आखिर वाले टर्मिनल पे और स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट करवा देंगे ताकि वो निकले ना। उसके बाद इस वायर को हमने जहाँ से निकाला था वहाँ से इसको लगा देते हैं दो नंबर के टर्मिनल पे। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो रेड वायर को हमने यहाँ पे लगा दिया है और जो ब्लैक वायर था उसे सबसे आखिर में यहाँ पे लगा दिया है। तो ये जो वायर है ये वायर हमारा आया है Float switch से। तो इसके बाद हम सप्लाई देंगे इसको। तो यहाँ पे स्टॉप को हम लगा देते हैं सप्लाई में। तो यहाँ पे इसको लगा दिया है और उसके बाद इसे बंद कर देंगे और बंद करने के बाद यहाँ पे हम सप्लाई को चालू करेंगे। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन वगैरह सही कर लिया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सप्लाई को ऑन करेंगे। तो यहाँ पे सप्लाई को ऑन कर दिया है। यहाँ पे हमारा मोटर चालू हो गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है पंप ऑन। पंप ऑन का मतलब होता है मोटर चालू है। और यहाँ पे इंडिकेटर नहीं लग रहा है अपर टैंक को, तो यहाँ पे हमारा टैंक अभी खाली है। तो यहाँ पे देखिए ये पाँच एम्पेयर करंट ले रहा है और वोल्टेज यहाँ पे दो सौ तीस दिखा रहा है। इसके बाद हम जाएंगे टैंक के पास। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मोटर चालू हो चुकी है और यहाँ पे हमारा टैंक भर रही है पानी से। तो यहाँ पे आधा एचपी का पंप है हमारा और यहाँ पे इसका प्रेशर भी अच्छा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे Float switch है जिसको हमने यहाँ पे सेट किया था। तो यहाँ पे जिस तरह से भरता जाएगा तो इस तरह से यहाँ ऊपर आता जाएगा और ऊपर आने के बाद एक बार ये ऐसा ऊपर हो गया तो यहाँ पे हमारे मोटर बंद हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपको मैं पूरा दिखाने वाला हूँ।
तो इसे भरने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, Float switch को मेरे हाथ में लिया है, मैं इसको यहाँ पे ऊपर कर दूंगा तो यहाँ पे मोटर बंद हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सही से वर्क कर रहा है यहाँ पे, नहीं तो आप लोग बोलेंगे कि ये किस तरह से वर्क करता है, हमें मालूम नहीं कुछ। उसके बाद मैं क्या कर दूंगा, इस Float switch को मैं नीचे कर दूंगा तो यहाँ पे हमारे मोटर वापस से चालू हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो इस तरह से काम करता है, बहुत बढ़िया इंस्ट्रूमेंट है। तो इससे आपका पंप चालू बंद करने का आपका टेंशन चला जाएगा। तो वापस इसको ऊपर किया, तो वापस से मैं इसको नीचे कर देता हूँ ताकि हमारे यहाँ पे टंकी भरे। तो यहाँ पे देखिए पंप हमारा ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा जो टैंक है वो भरने को आ गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। आमचे कोणी मराठी बांधव हा व्हिडिओ पाहत असेल तर त्यांनी या व्हिडिओला शेअर करा, लाईक करा आणि हा व्हिडिओ आपल्या मित्रांपर्यंत पोहोचवा। त्यांना पण काहीतरी नवीन शिकायला मिळेल, त्यांना पण काहीतरी या टेक्निकचा फायदा घेता येईल आपल्या घरच्यांसाठी। तर व्हिडिओ आवडला तर नक्की लाईक करा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे हमारे टैंक भरने को आ चुके हैं। उसके बाद ये Float switch ऊपर हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे हमारे मोटर बंद हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे Float switch ऊपर हो गया है और यहाँ पे हमारे मोटर बंद हो चुकी है। उसके बाद इसे मैं हाथ लगाता हूँ। हाथ लगाने के बाद यहाँ पे हमको करंट वगैरह कुछ भी नहीं लगता है। तो सबसे बढ़िया यही इसका फ़ायदा होता है। किसी भी पंप के साथ इस Float switch का कनेक्शन आप ना करो, आपको पूरी तरह से आपको मालूम होना चाहिए कि आपको कनेक्शन वगैरह कहाँ करना है, उसके बाद आप कनेक्शन करो, नहीं तो आपको यहाँ पे करंट वगैरह लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और टंकी भरने के बाद इस तरह से ये हमारा Float switch ऊपर हो जाता है और हमारी मोटर यहाँ पे बंद हो जाती है। तो इस तरह से ये काम करता है। तो यहाँ पे हमने इसको सही तरह से सेट किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो वाटर फ्लो का पाइप है उसके नीचे हमारा यहाँ पे टैंक भरा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे आते स्टार्टर के पास, तो यहाँ पे देखिए टैंक हमारा अभी यहाँ पे फुल हो चुका है। तो यहाँ पे सभी लाइट यहाँ पे लग रही है और पंप हमारा यहाँ पे ऑफ है। उसके बाद हमारे टैंक जैसे ही नीचे जाएगी तो हमारा मोटर यहाँ पे चालू हो जाएगा और हमारा टैंक यहाँ पे भरना चालू हो जाएगा। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि उनको भी नॉलेज बढ़े, उनको भी कुछ नया सीखने को मिले। तो आज के लिए इतने, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।